Aadhaar enable payment system क्या है? ग्रामीण भारत में यह UPI से ज़्यादा फेमस क्यों हो रहा है? आधार सक्षम भुगतान प्रणाली, जी हाँ, आधार एनेबल पेमेंट एक वित्तीय उपकरण है जो भारत की ग्रामीण आबादी के लिए वरदान साबित हो रहा है। 2016 में अपनी शुरुआत के बाद से ही यह भारत के कुछ सबसे दूरस्थ कोनों में जमा, निकासी और शेष राशि की पूछताछ जैसी आवश्यकता बैंकिंग सेवाओं से लेकर आया है। 2023 तक तेजी से आगे बढ़ते हुए यह बताया गया है कि लगभग 88% वेतन भुगतान AEPS के माध्यम से किया गया, जो देश भर में इसके व्यापक उपयोग का उजागर करता है। आपको बता दें कि आधार सक्षम भुगतान प्रणाली अक्सर AEPS के रूप में जाना जाने वाला यह वित्तीय उपकरण भारत के राष्ट्रीय भुगतान निगम के जरिए संचालित किया जा रहा है। यह उल्लेखनीय पहल देश के भीतर व्यापक आधार संरचना पर निर्भर करती है, जिसका लक्ष्य सुरक्षित और सरल बैंकिंग परिचालन प्रदान करता है। यह आधार डेटाबेस को बैंकिंग बुनियादी ढांचे से जोड़ने वाला एक पुल के रूप में कार्य करता है। पंजीकरण करना बहुत ही सीधा और सुचारू है। बैंक खाता, आपको बता दें दोस्तों कि उपयोगकर्ता को बस अपने आधार नंबर से जुड़ा एक बैंक खाता चाहिए। AEPS आपको केवल बैंक के नाम, आधार नंबर और फिंगरप्रिंट के साथ फंड ट्रांसफ़र करने में सक्षम बनाता है। वन टाइम पासवर्ड की कोई आवश्यकता नहीं है या विशिष्ट बैंक खाते के विवरण याद रखने की परेशानी भी नहीं है। इसमें नकद जमा, निकासी, शेष राशि की जांच और मिनी स्टेटमेंट सहित बैंकिंग सेवाओं की पूरी श्रृंखला शामिल है। फंड ट्रांसफ़र यह आधार से आधार फंड ट्रांसफ़र की भी पेशकश करता है और भीम आधार पे यह समर्थन करता है। AEPS के साथ लेन देन point of sale details micro ATM पर भी किया जा सकता है, जिससे पारंपरिक बैंक जाने या डेबिट कार्ड का उपयोग करने की आवश्यकता समाप्त हो जाती है। AEPS की बदौलत बैंकिंग आसान और कुशल बन गया है। ग्रामीण भारत में AEPS UPI से आगे क्यों है? जी हाँ, दिलचस्प बात यह है कि ग्रामीण भारत में आधार सक्षम भुगतान प्रणाली ने यूनिवर्सल पेमेंट इंटरफेस को पीछे छोड़ दिया है। इसके कई प्रमुख कारण हैं। AEPS के साथ ग्रामीण आबादी बायोमेट्रिक का उपयोग करके वित्तीय लेन देन कर सकती हैं, जो उन लोगों के लिए एक आसान विकल्प है जो UPI जैसे मोबाइल आधारित एप्लीकेशन के साथ सहज नहीं है। इस सिस्टम ने बैंकिंग सुविधा से वंचित ग्रामीण आबादी के लिए बैंकिंग अनुभव के द्वार खोल दिया है। इंटरनेट कनेक्शन की बात करें दोस्तों तो एक अन्य लाभ स्थिर इंटरनेट कनेक्शन की न्यूनतम आवश्यकता होती है। इसके विपरीत UPI लेन देन के लिए एक विश्वसनीय विश्वसनीय इंटरनेट लिंक की आवश्यकता होती है। एक ऐसी आवश्यकता होती है जो ग्रामीण क्षेत्रों में हमेशा पूरी नहीं होती है। AEPS एक इंटर ऑपरेटेबल मॉडल पर काम करता है जो ग्राहकों को किसी भी बैंक के एजेंटों से पैसे निकालने की अनुमति देता है, जब तक कि उनके खाते उनके आधार नंबर से जुड़े हो। यह सेवा ग्रामीण निवासियों के लिए अत्यंत आवश्यक लाभकारी प्रदान होता है। Aadhaar card की बात करें दोस्तों तो आधार सक्षम भुगतान प्रणाली भी उच्च सफलता दर का दावा करती है। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम के अनुसार आधार सक्षम होने पर प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण की सफलता दर निन्यानवे पॉइंट पचपन परसेंट है, जो खाता आधारित भुगतान की लगभग अंठानवे परसेंट सफलता के दर से अधिक है।
APS हस्तांतरण की सीधी लाभार्थी के आधार नंबर से जोड़कर खाता परिवर्तन या खाता विवरण में अपडेट की कमी से संबंधित मुद्दों को दरकिनार कर देता है। यह सुविधा ग्रामीण परिवेश में महत्वपूर्ण है, जहां बैंकों में खाता विवरण अपडेट करना चुनौतीपूर्ण हो सकता है, वही एक काफ़ी सुविधाजनक है। तो दोस्तों, क्या आप भी कभी अंगूठा लगा करके अपने गांव में, अपने मोहल्ला में या कहीं भी गए हैं तो अंगूठा लगा के पैसे निकाले हैं? तो प्लीज़ अपना कमेंट, अपना रिव्यू इस वीडियो के नीचे जरूर दीजिए कि आपको जब अंगूठा लगा के पैसे निकालते हैं तो आपको किसी तरह का परेशानी तो नहीं हो रहा, किसी तरह का परेशानी तो नहीं होता, या आपके साथ कुछ फ्रॉड तो नहीं किया जाता। प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, जिससे कि और लोगों तक इसका जानकारी पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय, अपना ख्याल रखिए।